शुभा विहादी ओम स्वास्ति प्रजाब्यः परिपाल यंताम न्यये नमारगे नगतं महीशा गोब्रामडे व्याह सुभमास्तु नित्यम लोका समस्ता सुखिनो भवन्तु सचिदानंदरूपाय विश्वत्पत्यादिहे तवे तापत्रय विनासाय स्रेक्रेष्णाय बयं नमाह समात्रणिय दर्शक्व्रेंद इमेच्चियानल को सुभविहानी कारेक्रम्मारफत् आमी उपस्थीत वैशक्य का छों। आमी ले श्रीमत भगवत गीता को बारेमा निरंतर विचार विमर्ष गर्दै आये का छों। भगवान श्रीक्रिष्णा र अर्जुन को बीच को संभात सुनिशा की पची संजय ले के भने। यो संदर्भमा आजाहमी चर्चा गर्दै छों। यो स्त्रीमत भगवत गीता को स्रबण गरिशके पची। प्रत्यक मनुष्यको निमित्त यो ग्रंथ यो गीता। अध्यान गरना र इस पित्र को भिशाय लाई बोद गरना अत्यंत ही आवश्यक्षा। किना इसको अध्यान बाटा इसको ज्यान बाटा। आमरो जीवन लाई र आमरा व्यवाहर संग जोडियेका विशाय लाई। आमिले कौसरी कुन द्रिष्टी बाटा बोद गरने। कुन द्रिष्टी बाटा हेरने। जुन बिशाय को बोद बाटा समग्र जीवन लाई भुजन को निमित्त सजिलोंचा। आमरा प्रत्य करमलाई सहज बनावनको निमित्त ती उपकारक बन्द छन। तेस कारण यहां पनी संजयले आमरा इस जति पनी सास्त्र का विशाय अरू छन। सास्त्र का ग्यान अरू छन। इस ग्यान को महत्ता लाई इनको गरीमा लाई आमिले पहिला बुजनु पर छो। किना वने यहां आमिले श्रीमत भगबात गीता को चर्चा गरी राखदा खेरी। यहां जुन विशय लाई संजयले अंतिम्मा आयर यह स्रीमत भगबात गीता को अंतिम्मा आयर। जहां भगबान श्रीकृष्णर अर्जुन को भीच को संबाद शकी शके पची। उनले आपनो गुरा गर्दा चन। त्यों संबाद शुनी शकी पची आपनो मनमा उत्पन्न वहे का भाव अरूनले ब्यक्त गर्दा चन। कि कुने पनी श्रोत आले यो गीता को श्राबन गरी शके पची। कुने पनी बक्ता आले यो गीता को भाचन गरी शके पची। कुने पनी अध्येत आले यो गीता को अध्यन गरी शके पची। प्रत्यक ब्यक्तिको मनमा उत्पन्न वहे भाव लाई। यहांको एस कुराले प्रतिनिदित्वगर चाँ जसरी संजय लाई तियो भगवान को शाक्षयत बाणी सुन्ने अबसर कसरी प्राप्त बायो उनले यहां बन्दचन व्याषप प्रसादाच्रुतवान एतद एतद गुईह महं परम व्याषप प्रसादाच्रुतवान एतद गुईह महं परम योगम योगे स्वरात क्रिष्णात साक्षयत कथयत हस्वयम योगम योगे स्वरात क्रिष्णात साथ्च्यात कथयतह स्वयम अब यो श्रीमद भगवद गीता एक सब्दमा बन्नु पर्दा करी यो गीता की होता बन्ना करी गीता योग हो गीताला योग बनेंचा अब त्यो योग बने को की होता अगारी कप्रसंगम बगवद श्रीक्रिष्णा ले बन्नु पर्दमा योग उच्याते जहां सबै कुराको संतुलन होंचा तेसला योग बनेंचा अमरो मन इंड्रिय रा इंड्रिय का विशायर उलाई जब हमिले शंतुलीत बनाए रा अमरो ब्यभार गर चाओं अमरा कर्म हरु अगारी बडाओं चाओं जीबन तेती बेला अत्यांता ही सुन्दर बन्चा योगो भवती दुखा हाँ अब योग की हो अरकुतिसको परिभ्यासा चाओं जसले दुखा लाई अराण गरी देंचा शरीर का दुखा लाई मात्राई वहिन योग बाट अमिले भूजनु परचा की दुखा बिबिन्न किसिम का उन्चान। तेसलि भगवान स्री कृष्णले स्रीमद भागवात महापुराणमा त्यान भगवान स्री कृष्णको स्तुती गर्दाखरी पने कुछ तापत्रय विनासायो तिनोटा ताप, तिनोटा दुखा, दुखा वनेका तिन किसिम का हुँँचान। आध्यात्मिक दुखा, आधिदाइबिक दुखा, और आधिभवतिक दुखा, इतिन प्रकार का दुखार। यहां सन्सार मा हमिलाई, कईले गाई प्रकृतिको कारण ले गरदा दुखा हुँचा, कईले गाई आपुले आमिले गरे का कर्मा को कारण ले गरदा आमिले दुखा पाउँचा। तेसे बार ती आधिदाइबिक रा आधिभवतिक ती तीन प्रकार का ताप, ती तीन प्रकार का दुखा। तेसता सबाई खाले दुखा लाई अटाई दिने युटा, शरीर को दुखा हुँचा, शरीर मा विभिन्ना किसिम का रोग अरु बिमार अरु लाक्षान, तीन बार्ट मुक्ति उनियुटा, अर्गो शरीर ता स्वस्था चा, तरा मन असाद्धै दुखी चा, चित्त दु दुखेको, बनेगे चा, बनेंचा, बेला-Bela माया मिले, शरीर एशो एर्धा खेरी, तो स्वस्था देखीन च, तरा मन असाद्धै दुखियो, आज मलाई यह तो बने को शुने पसी, अर्थात अमोग ब्यख्तिего यह तो बने पसी, मेरो चित्ता सार आद्धै दुखियो तो चित्ता बने को मन हो, तो मन को दुख लाई बने आटावने, तो शरीर को दुख लाई मातरे आटावने होई ना, योग ले शरीर को दुखा, मन को दुखा, प्रसंपुर्ण जीवन को दुख लाई, इत्ती सबय खाले दुख लाई, अटावने वाई को नाले, यो गीता लाई पनी यहाँ, योग बनी योग, अब त्यो योग बीत्र, तो दुखा अर्टावने योग अस्तो चता, बन्दा खरी, ती योग बनी मुख्य गरे रहे यहाँ, यदे पी देरे योग का बारे माई, योग का प्रकार का बारे माई, यहाँ, चर्चा बाई, मुख्य गरे रहे, तीन ओटा योग का बारे माई, तीन ओटा योग लाई, यहाँ, पगवान स्री कृष्ण ले, मुख्य बिशाय बनावनुग, कि एक नमर, यहुटा, कर्म योग, दोस्र नमर, ज्यान योग रभक्ति योग, जीवन का इतिनोटा महत्तो पुर्ण मार्ग चन, अब इतिनोटा मार्ग माद्धे कून मार्ग लाई, अबलम मन गरने, तिनको विशद चर्चा मिले, विविन्न प्रसंग मां गरे का छो, तेसेली यहां अब संजय ले बन्छन, योगम, योगे, स्वरात, कृष्णात, मैले योगे स्वर, पगवान, स्री कृष्णक बाट, साक्ष्यात रूपमा, अर्जुन लाई, सुनाउदै गरे को तियो योग, अर्था तियो श्री मत भगवाद गीता, मैले सुने, सुन्न पाए, कौसरी तियो मैले सुन्न पाए था, बंदा, व्यास, प्रशाद, चुरुतवान, अर्जुन ले तेति वेला, तियो संपुरुण तिहांत, कुरुक्षेत्रमा, तियो धर्मक्षेत्रमा भईको, तियो संपुरुण ब्रित्तांत, भगवान वेदव्यास कु कृपा वाट उनले दिव्य दृष्टी प्राप्तगरे गथी, हम्रा सास्त्रमा हम्रा रिशी महरशी हरुका, साधना बाट ति साधना कविभिन्न सिद्धी हरु उन्चन, तेस बाट जवतियो दिभ्य द्रिष्टी प्राप्त गर्ने शकींच, तेती बेला एक ठाउमा बसेर तेराई टाडाको कुरा लाई पने सुनना शकने, तेराई टाडाको कुरा पने देखना शकने, थापाऊना शकने, तेस किसिमको द्रिष्टी लाई दिभ्य द्रिष्टी प्रतिक आत्मक रूपमा तेसले केलाई बुद गरावना सकेकुछा। युटा पीताले अपना बंदुहरुको बीचमा च्वराहरुको बीचमा बायको युद्ध लाई प्रत्यक्षरुपमा हेर न सकता ही नौ। अब तियोसलाई उनले एरदीना वनिशाके पछे। तियांको तियो संपुर्ण कुरा थापावने दिभ्यद्रिष्टी संजायलाई प्रदान गरे नौ। संजायले तियांको संपुर्ण कुरा थापावने दिरितराष्टालाई श्रबन गरायका थिये। तेशकारण उनले भगवान वेद व्यास को किरिपा बाट मैले श्री कृष्ण रा अर्जुन को बीच को जुन संबाद जुन योग मैले सुन्न पाई भने र अंतिम्मा बेद व्यास्ति प्रती संजायले कृत ज्याता भ्यक्त करता थान। आमिले पनी योग ज्यान प्राप्त गरी शके पचे इस बाट आमरो जीवन आमरा करम आमरो व्यभाहार लाई शले सहस्ता प्रतान गरचा तेशकारण निरंतर आमिले शको शुन्ने अध्यान करने अभ्यास करनू परताचा। सर्वे भबंत शुखिनह, सर्वे संत निरामया, सर्वे भद्राणि पस्यंतू, माकस्चित दुखबाग भवेत, अजुररको दिन शुबहोस, भन्यवाद। नमस्कार, तपाईको आजमा स्वागाच्छ, मजोद्धी साचारे, नाराण प्रशाद भंडालिय। संदै जही तहिनिक पंचांगर राशिफलको साथ मा उपस्थित भाईशाके को शुखू, शुरुगरों आजको पंचांग बाटा। आजा विक्रम संबत 2018 माँक तिन गते बुधभार, इस्वी संबत 2013 जनवरी सत्र, नेपाल संबत 2444, पिंगल नामक संबसर, शुरिया उत्तरायन, सिस्षिर रितु, पोईश शुकलपक्से सप्तमिति थी, उत्तर भाधरपदा नाच्चेत्र भिहाना नोवजेर 46 मिनेट समर रहनेचा तदु प्रांत रेवती नच्चेत्रा शुरु हुनेचा, सिवयोग बाधराकरन, अनंदाधी योग मां मीत्र योग रहेको छ, आजा चंद्रमा मीन राशी मां बर्मण गरनेचान, आजा मद्यानन 12 बजे दही शाडएक बजे समर, राहुकाल रहने भायकाले, ते लागाउं 12 वट राशी हरु मां गरहरु को प्रभाव के कस्तुर आनेचा बनने तर्फ, मेश राशी, मेश राशी हुने हरुका लागी समय तेदी धेरे रामरों देखिये को छाईन, आजा को दिन मां विविन नगिशिम का तनाव जन्जट हरु बेवर्न परने आवस्था आई परने छा, कार्रे बोज को कारांडे गरता खरी सारीरीक थकान बड़ेर जाने छा, तेशे गरी आजा को दिन मां गरेका काम हरु तेती उच्छा हाजनक रूप मां तेशको प्रतिफल आता नपर्न सकने संभावना रायको देखिये गो छा, तेशे गरी खुट्टा ता देखा परने छा, आमदानी गटने छा, खर्चमा ब्रदी हुने छा तेशे गरी शिरजनात्म कार्य मां श्रमय वेतित हुने छा, गरेका काम को उचित प्रतिफल प्राप्त गर्न सकने छा, गरेका काम को तारिफ पर्शम्षा हुने छा, तेशे गरी आजको दिन मां स्वास्त्य अबस्था अनुकुल रहे रा जाने छा, मित्रहरुषंग मिलन बनने छो, मिलन को योग राह को चावाने भगवान परती भग्तिभाप बनी बड़े र जाने छो, तेशेगरी काम करने उच्छा हा उमंगमा बेरदी हुने छो, पठण पाथण को छेत्रमा काम करने विद्ध्यार्थी बरग हरु का लागी पठण पाथण मा रुची बड़ करकट रासी करकट रागी समय अनुकूल रपरतिकूल दुबय खालको मध्यम खालको समय रहको देखियेको छो निरणाय शे मातामा कमी आओने छो के गरों के नगरों वन्ने दोई विधा ग्रस्त वस्ता प्रने छो तेसे करी आजको दिनमा खुट्टा तान्ना खजने व्याक्ति हरू भे चुमधूर, शवुहार्द, पून, रश, समझदारी पुरुवक अगाडी बढ़नेचा। सिहारासी आजको दिनमा मनमा पनी निराशाको अवस्था देखा पर्ना सक्ष, अरुको काम मा ज्यादा समय खर्चित ने राफना काम हरु अलपत्र पर्ने अवस्था, आजको दिनमा आउने देखिये को चल। कन्या रासी सक्किनेचा अमदानी बढ़नेचा। तूला रासी तूला रासी उनेवरुका लागी मुद्द मामिला बिवाध हरु बाट मुक्ति पाइनेचा। सम्मंदा हरु शुमदूर बढ़नेचान। बलीको शकरात्मक प्रभाब बढ़ेर जानेचा। आत्म विश्वास्रा आत्म बल्मा ब्रदी हुनेचा। स्वस्थे अवस्था अनुकुल रहनेचा। तेशे करी आजको देनमा शिर्जनात्मक कारे हरु रचनात्मक कारे हरु अथ्वा कृतिमानी कारे शामेत गर्म सक्किनेचा। ब्रिशिक रासी ब्रिष्चिक राशी हुनिहारू का लागी समय मध्यम खालको रायको देखिये को छो पेट संबंधी समस्चा अले सताओना सक्ष टाउको दुखने खालका विभिन खालका माईग्रेन संबंधी अवस्था बाटा पनी पेडित हुनु पर ने देखिये कोछ तेसे गरी पाग्ये बलको कमजोर प्रभाव रायको हुनाले गरदा खरी बड़ी भन्दा बड़ी मेनेत गरे पसी मात रखुने पनी कामा शफल बनना शकीने खुट्टा तानना खजने ब्याक्तियरू हुने चान तरा उनी हरलाय हमिले जीतेर अगाडी बनना शकीने अवस्त बली को नियंत्रेत परेक गरनु भय बने तेसको प्रभाव बड़ेर जाने शा नया ब्याक्ति संग शहकार रे गरने अवस्तर पनी आजको दिनमा जूर ने खुट्टा थनू रासी उने रुका लागी चिन्ता तना थबिने शा पारिबारिक बिबाद रकी चलो निम्तने बईदेशिक छेत्र मा जाने ब्याक्ति अरुका लागी बड़ी भन्दा बड़ी शारीदिक श्रम गरनु परने अवस्ता अथो वा नासिक रुपमा पनी तेस्को बड़ी प्रेसर परने खालका कामरू गरनु परने अवस्ता अँने शा तेसीग आ आजको दिनमा नAKरात्म बिशाये ले बड़ी आकर्षित गरने छो, अथवा दियेको सही सल्ला आला पनी तेसलाय मनन्न करने, अथवा नकराहत्मक कार्ये हरुतर्फ उत्प्रेरीत उने खालको त्यो बुद्धी तेता दिर जाने छो, तेसकारानले करता खरी सचेत भायर अगाडी बन्नु परने आव गरनु भायो भने तपाई का योजना हरु शफल उन्छन, तपाई का उदेश्य अरु प्रावति उनसक्न सम्भावना देखियेको छो, तेसे करी आजको दिनमा पारिबारिक जीवन अत्यंते सउहार्द पुण, अत्यंते मनोरम बनने छो, साथी भाय अरु बाट सहयोग प मिलने छो, आमदानी बडेरा जनाने छो, खर्चमा पनी कटोदी हुने छो, अथवा नियंत्रित खर्चा हुने छो, खुम्भ रासी कुम्भ रासी हुने हुरुका लागी समय मद्यम खालको देखिये को छा, आजको दिनमा कुने बनी जोखिम पना काम मा शाहात नालनोला, कुने नया बेवस्टाय अथवा कुने कार्रे अथवा केई, शुरू गर्ना खजुनु भाय को छा, नया काम को स्थालानी गर्ना वस्था रहने छ, परिछ्या प्रत्यो गीता मा श्मोचे अनुष्डार को नतीजाहात्पार ना कठी नाई उत्पन नाँ हुना हुना शकने, देखिये गो छ, तेशे करी आजको दिनमा कुने शानो लाप्रभाई को कारान ले गर्दा खेरी, कुने अंधेखा को कारान ले खेरी कुने कामलाई नजरन्दाज गर्दा खेरी भयाबह अतिसको ते वो परिणाम चाइए ठुलो छेती हुना शकने अवस्थाबनी देखियेको हुनाले गर्दा खेरी तेस तरफ अत्यन ते सचेद बनेर अगाडी बन्डु होलाई मेन रासी मेन रासी हुने हरुका लागी समय अनुकुल देखियेको छा आजको दिनमा आत्म विश्वाश आत्म सम्मान बड़े र जाने छा शक्रात्म कारे तरफ उत्प्रेरिद भहिने छा हुशला उमंग र साथ दिने व्याक्तियोरू प्रशस्ते भेडी ने छान आजको द प्रशस्ते भेडना आत्म कारे बवद्दिक कारे रजनात्म कारे मन्रंजनात्म क्या गति बिदी मा समेथ शहबागी बनना शक्राइचा गुमेको धन फेरता आऊना सक्ने योग आजको दिनमा राइको छा तेछे गरी आफनो जिम्मेबारी लाई आफनो करतत दे लाई राशी फल मा बतायेको जुन ग्रहजनित फल छ तेसलाई हमरा कर्म भीना हमरा मेहनेत आमरो परियास भीना तेसलाई स्वतह प्राप्ति गरने भनने होई ना यो कुरालाई अतनते गम्रिता का साथ लिनू हला र एदी तपाइं ले सक्रात्मक कर्म गर्नुभयो ज्यादा भन् आमस्कार प्रिन्नावनकलानाथो अरिदयानन्नवरदिनो सुखदो राधिका कृष्णो अम्वाजिहं कुञ्जगामिनो रिष्णम नारायनम् बन्हे कृष्णम बन्हे ब्रज प्रियम् रिष्णम दईवायनम् बन्हे रिष्णम बन्हे प्रिध सुदं नमस्कार यहारलाई श्वागच्छ बास्तु शास्त्रमा आदडिया सज्जन भागतवरिन आजगो विशय प्रशंग के लियर उपस्तित भायकुछू बन्न बास्तु शास्त्र भनेको कियों। और बास्तु शास्त्र अनुशार्णे नहीं ग्रिय निर्मानक्किने गानुपरास। परापुर्वकाल देखिनें यो बास्तु को प्रचलन शली आये करेशा। दसील्र पच्चिन को भागमा निरित्ती नामगरेको दानब यशरी बश्नुचू। प्रिष्ट भागमा चाहिनी खाल्डो खन्नुचू। त्यार चाहिन गरू का चीजारू राखते वने बास्तु पुरुसरी प्रशनुचू। जस्तो इसान कोडमा अगनी राखियो बने की होंचा भान्ना करी। त्यो गहर में क्लेश उपठ्नुचू। तो क्लेश भाइश केचि त्यो गहर में त्यो गहर को मेन ब्यक्ती का प्रेशर आधी रोग होंच। त्यो ब्यक्ती लाइजी प्रेशर स्मंध्य रोगली। शुगर स्मंध्यो गुणचू। थाइराइड स्मंध्यो गुणचू। कि ने क्लेश भाइश भाइश नेते तप्ता भाइश। तो चिशो स्थाम में तातोली नीम आईते। आगनेया स्थान में चैनी एदी इनार कुआ राखे वनी क्या भाइव? त्यो गहर में चैनी शुखा, शान्ती, संब्रेद्धी, अईश्वरिया को बाटो रुकावट भाइश। त्यो बाटो रुकावट भाइश अगिजे त्यो गहरु को भ्यक्ती क्यवाई? परिशानी भाइश की चैनी परिशानी भाइश की चैनी वेक्ती क्या गर्था भना करें? तेसे कारानले गरिय निर्माण गर्दा खेरी बास्ताप्रकार ले उल्ले धे दुखाप्रावट से बास्तु को लाग Zahlाए बिजार गर्ण परशे नियुकार येदी हमले तेस्तो बास्तुको लाग धरय विजार गर्ण शंकिन मने जीवन माँ दुख अधन हरू आइल लाग पुरुवा काल देखिनें निरित्ति नामगरे का दानभ भगवान शिवा भीचेने घमाशान युद्ध वायचेने तो युद्ध गरने क्रम्मा भगवान शिवा कुरोदीद वायरा शिवजीगा चेने यो बुरुवंग वाटचेने नि यो आमरु तिरक लाउनी बिन्दिज लाउन ठाउँ भाड़ा तो निरित्ति नामगरे का दानभ जाईनी उत्पन्न भगवा का कारण ले तो शिवा गण जस्ताई तिनलाईचेनी पुजा आरचाना बंधना ना गण परचेने दीप, कलश, गणेश, शोडश, पचार ले या यात्रिष्ट याबतम पुजाकरो मी ताबतम सुस्तिरो भावत शो प्रशन लो बरादो भवा सर्वारा आशनम स्वरपामी बास्तव पुरुषायनम पाद्यम स्मरपामी बास्तव पुरुषायनम सुद्धतकर स्नानम स्मरपामी बास्तव पुरुषायनम अरगम स्मरपा आपिराचुर्ण नमरपामी बास्तु पुरुषायनों अभिराचुर्ण नमरपामी बास्तु पुरुषायनों अभिराचुर्ण नमरपामी बास्तु पुरुषायनों अभिराचुर्ण नमरपामी बास्तु पुरुषायनों अभिराचुर्ण नमरपामी बास्तु पुरु अक्रिफ भास्तु पुरुष यूण फुरुष यंगट, गूंगाज़द छेंपटों से विपयस्तु पुरुष अर्फ हां केसी नूसी थिद्टों यूणोरु यूणिस्टपरवाय, द्रभ्या दख्षि नाम आड्षूणाउम से विपयस्तु पुरुष को जहीं पुज बुजागरी शकेचे, बाहतु भगवान चानी बड़ा प्रशण न होनुँचा, एसमा कुनें प्रकार को बाहतु दोसर होनुचा, तो यह जो राजा महाराज का दरवार होनुचा, शीम दरवार, माईती घर, घंटा घर, यह संपुर्ण इस्थान मापनी बास्तु पुजागरे को देखिन थे, र माथी गएर त्रिशूल, डंवरू, घंटा, तेस्तो प्रकारले राखिये को देखिन थे, तेले गरदाखरी बास्तु सम्मन्दी दोसर होनुचा लाईजेनी, ताडा गरदाखिन थे, बास्तु सम्म बास्तु सास्त्र यदी नमिलेको ग्रियमा यदी बश्न पर्यो भनी देखि, जीवन दुखी द्रहांचे, जीवनमा देरे प्रेकरगा क्लेश अरू उत्पड़ना होनुचे, प्यशकारले बास्तु सम्मन्नी समस्याचा भनी देखि, ज्वत्ति श्लाइट्य माटो देखाये और तो इस्थान को बास्तु सांती करने को लागी अब अईलेको समयवा वनिवक्षिंज बन्ना करी इंजिनियर अरू यह नहीं बास्तु चैनी पड़े रहा बास्तु सास्त्र अनुषार के ग्रियमान गर्न पर्यों अरू अईलेक अरूमा शात्र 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 अरूमा वनिवक्षिंज बास्तु चैनी पड़ाईएंचे। देरे कुराले अगाडी बड़ेको जात्र उष्णा, से कोरावेले अगाडी बड़ेकोअं तर उसकीff्तव्त नेखिको के अनुषितू अगाड़ेकोचे तर्वानि प्रेकार आईलेकोचे चिल्लाईला अपर्यों क मेलीटू श्वामास्य फोटकोर सोलसोन पनिवहणमा स् विवेड़ जाड विवेड़ इस देशच साथे लिवामी में। थेस्ते कुने प्राकार को प्यासि लाई पानी ही प्यास बोजाई गेज़ा, वह को झानारी भोग बोजाई दीज़ा जिए थे सम्मान नि imported पूजा आजालाई कर दरू एकारादानाई कर दरू informå। कि उन्च जीबन में उन्नाती प्रगती र अभी ब्रिद्धी हो दाई जान्च इसमें कुनें प्रगार्गो द्युविदा छाई। इजव पनी ब्यास्तु थियो और आजव पनी ब्यास्तु छा और बोली पनी ब्यास्तु रहन्च शास्त्रा ले भन्च सत्या ब्रतं सत्या परंत्रिशत्यां सत्या यो निम्हीतं ससत्या सत्या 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 स इज शत्य थियो आज सत्य श बोली सत्य रहांचे। यो जगत को नियम हो। र बास्तु पुरुष भगवान द्वारा हमी लावणित होनको लागे। र जीवन में धेरेई प्रकार को कारियस्वय लाई अगाड़ी अभी बृत्ति गर्नको लागे। हमले चैनी बास्तु समंदी पुजा आरजना जब यंत्र, मंत्र, तंत्र, ध्यान, आरदना गर्न शकिंचा। याहरलाई घर में कुने प्रकार को दुश्वप्न, घर में कुने के चीर हिडे को संकियत, यदी मिल्यो, दुख कस्ट भयो, र सह भयन, घरवार शुकर्शान्ति भयन भने, लोचन जोतिष तथा बास्तु सिवा कोटेश्षूर। आम लाइश्व श्रम्जनोष, अंठाना बे पार दर्श जिरो छपन्ना चालीष, अंठाना बे एक चालीष, सत्ताय त्याइचाईशथी, हस्ता नमस्कार।